नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप आपका स्वागत करता हूं Digital Marketing Mates चैनल पे। आज का जो हमारा टॉपिक है कि आप वेबसाइट कन्वर्जन किस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं LinkedIn ऐड में। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। इस पूरी सीरीज़ में मैं आपको बता रहा हूँ किस तरीके से आप LinkedIn ऐड पे डिफरेंट कैंपेन जो डिफरेंट ऑब्जेक्टिव उनके साथ क्रिएट कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना यहाँ पे कैंपेन ग्रुप को सिलेक्ट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी कैंपेन्स में आना है, आपको यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करना है और फर्स्ट ऑप्शन कैंपेन को सिलेक्ट करना है। सबसे पहले हमें क्या करना होता है, अपनी कैंपेन के लिए एक ऑब्जेक्ट को सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे जो आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड में हम सेटअप कैंपेन में सबसे पहले जो है यहाँ पे हमारा ऑब्जेक्टिव सिलेक्शन है। आप जैसे इस पर क्लिक करते हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें ऑब्जेक्टिव्स मिलते हैं। तो हमारा जो आज का टॉपिक है वो कन्वर्जेंस में सेकंड है, वेबसाइट कन्वर्जेंस। इसको आप कब चूज करेंगे? अगर आप चाहते हैं कि आप कैप्चर करना चाहते हैं लीड को अपनी वेबसाइट पे, या जो भी आपकी वेबसाइट पे कुछ वैल्यूएबल एक्शन है आप चाहते हैं कि यूज़र क्लिक करके वो कंप्लीट करे, तो आपको website conversion as a objective choose करना चाहिए। दोस्तों मैं और आपको यहाँ पे सजेस्ट करूंगा, वेबसाइट ऑब्जेक्टिव अगर आप चूज करते हैं तो सबसे पहले आपको इनसाइट टैग लगाना है अपने वेबसाइट के सभी पेजेस पे, उसके बाद आपको कन्वर्जन क्रिएट करना है, तभी आपको इस तरह का जो ये ऑब्जेक्टिव्स को चूज करना चाहिए। अगर आपको नहीं आता किस तरीके से आप इनसाइट टैग लगा सकते हैं या आप कन्वर्जन क्रिएट कर सकते हैं, तो मैं वीडियो के टॉप राइट पे आपको लिंक देता हूँ, आप जाके देख सकते हैं। जब आप यूज़ करते हैं ऑब्जेक्टिव लाइक वेबसाइट कन्वर्जन, तो LinkedIn ट्राई करता है आपकी ऐड उन लोगों को दिखाए जो अब आपकी ऐड पे क्लिक करके आपकी वेबसाइट पे एक वैल्यूएबल एक्शन लें, चाहे वो लीड फॉर्म सबमिट करना हो या क्लिक टू कॉल बटन है या व्हाट्सएप बटन है। तो यहाँ से हम वेबसाइट कन्वर्जन को सिलेक्ट करते हैं। दोस्तों मैं अपनी पहले की वीडियो में बता चुका हूँ, जो सबसे लेफ्ट साइड होती है आप देख सकते हैं वहाँ पे हमें दिखता है अभी हम कैंपेन की कौन सी स्टेज में हैं। जो सेंटर होता है उसमें आपको सिलेक्ट करना होता है, जैसे अभी हम ऑब्जेक्टिव सिलेक्शन हमने किया, अब हम ऑडियंस वाली स्टेज में हैं। आप देख सकते हैं यहाँ से सेकंड है ऑडियंस। और जो राइट साइड होती है वहाँ पे क्या होते हैं, जो भी फोरकास्टेड रिजल्ट्स होते हैं, आप जो सिलेक्ट करते हैं, आप बिडिंग करते हैं, ऑडियंस सिलेक्ट करते हैं, लोकेशन करते हैं, उसके बेसिस पे आपको कैसे रिजल्ट मिल सकते हैं वो आप फोरकास्ट देख सकते हैं राइट साइड में। तो हम अब सेकंड जो यहाँ पे ऑप्शन है ऑडियंसेस का है। सो दोस्तों मैं बहुत डिटेल में एक वीडियो बना चुका हूँ ऑडियंस के बारे में, जिसमें मैंने एक्सप्लेन किया किस तरीके से LinkedIn पे ऑडियंस होती हैं। अगर आपने जिसे क्रिएट की तो सेव्ड में आती हैं, जो LinkedIn पे ऑलरेडी क्रिएटेड है वो ऑडियंसेस में आती हैं। साथ में किस तरीके से एक आप नया ऑडियंस क्रिएट कर सकते हैं जिसमें ऑडियंसेस एंड ऑडियंसेस एट्रीब्यूट को मैंने कवर किया है। उसका वीडियो मैं आपको टॉप राइट में देता हूँ लिंक को, आप एक बार उसको देखें, पूरा क्लियर हो जाएगा किस तरीके से आप ऑडियंस को सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों उसके बाद यहाँ पे हमें ऑप्शन मिलता है ऐड फॉर्मेट का, इसको मैं अभी कवर करता हूँ। सबसे पहले हम यहाँ पे बात करेंगे बिडिंग की। सो बिडिंग में आपको कौन से ऑप्शन मिलते हैं? मैं यहाँ पे चेंज पे क्लिक करता हूँ तो हम यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे सबसे पहले जो रिकमेंड है वो वेबसाइट कन्वर्जेंस है, जो रिकमेंड है वो डेफिनेटली आपको चूज़ करना चाहिए। लेकिन साथ में आपको यहाँ पे Landing Page Clicks और इंप्रेशन का भी ऑप्शन मिलता है। तो मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से ये एक दूसरे से डिफरेंट हैं। दोस्तों ये चार्ट आप देखते हैं आपको क्लियर हो जाएगा। जो website conversion campaign होती है वो उसमें आपको चार्ज हो सकता है Landing Page क्लिक के बेसिस पे, इंप्रेशन के बेसिस पे, मैसेज सेंस के बेसिस पे। ये डिपेंड करता है आपकी optimization goal के ऊपर, आपकी bidding strategy के ऊपर, या आपने कौन सा फॉर्मेट सिलेक्ट किया। तो एग्जाम्पल लिए आप देखिए यहाँ पे अगर जैसे हमारा ऑब्जेक्टिव तो वेबसाइट कन्वर्जन है, बट जो optimization goal है अगर आप यहाँ पे उसको चूज करते हैं वेबसाइट कन्वर्जन, तो आपके पास दो यहाँ पे bidding strategy का ऑप्शन आएगा। पहली है मैक्सिमम डिलीवरी, जिसमें आप ऑटोमेटेड जो बिड स्ट्रेटजी को यूज़ कर सकते हैं, बट जो आपको चार्ज होगा वो इंप्रेशन के बेसिस पे होगा और पूरा कंट्रोल LinkedIn के हाथ में होगा कौन सी कितनी बिड आपकी इंक्रीज करनी है, डिक्रीज करनी है। लेकिन आप मैनुअल बिडिंग यूज़ करते हैं जिसमें आप कैप कर सकते हैं, तो लेकिन जब आपको चार्ज होगा वो Landing Page Clicks के बेसिस पे होगा। जब आपकी ऐड पे कोई क्लिक करेगा और लैंडिंग पेज पे जाएगा तब आपको चार्ज होगा। अगर आप optimization goal ही चेंज कर देते हैं, जो मैं रिकमेंड नहीं करूंगा, आप लैंडिंग पेज क्लिक कर लेते हैं और मैनुअल बिडिंग करते हैं, तो फिर से आपको Landing Page Clicks के बेसिस पे ही चार्ज होगा। और यहाँ पे तीसरा ऑप्शन है इंप्रेशन, अगर आप कर लेते हैं और उसमें आप मैनुअल बिडिंग का ही ऑप्शन मिलेगा आपको, उसमें भी आपको जो चार्ज है वो इंप्रेशन के बेसिस पे होता है, वो काफ़ी सेल्फ एक्सप्लेनेटरी, आप इंप्रेशन ही चूज कर रहे हैं optimization goal, तो उस डेफिनेटली यहाँ पे आपको जो चार्ज होगा वो इंप्रेशन के बेसिस पे ही होगा। जो मैं आपको रेकमेंड करता हूँ, आप यहाँ पे स्टार्ट कर सकते हैं वेबसाइट कन्वर्जन को आप चूज करिए एज your optimization goal. उसके बाद आप मैनुअल बिडिंग को सिलेक्ट कर सकते हैं जिसमें आपको लैंडिंग पेज के बेसिस पे चार्ज हो। इसमें आपको इंप्रेशन के बेस पे चार्ज नहीं होगा कि आपको इतने इंप्रेशन मिले तो आपको एक अमाउंट चार्ज हो जाएगा। तो अगर किसी यूजर ने क्लिक किया आपकी ऐड पे तभी आपको चार्ज होगा। तो वेबसाइट जो कन्वर्जन है उसमें क्लिक कैसे हो सकता है, एक बार उसको भी डिस्कस करते हैं। तो सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे सिंगल इमेज और जो हमारी कैरोसेल ऐड के बारे में। सिंगल इमेज में क्या होता है, अगर कोई भी यूजर क्लिक करता है आपके टेक्स्ट के ऊपर या आपकी हेडलाइन के ऊपर, जिससे आपका जो यूआरएल है वो ओपन हो जाएगा, ठीक है, तो आपको चार्ज होगा। या आपका जो कॉल टू एक्शन बटन है उस पर कोई क्लिक करता है तो आपको चार्ज होगा। अगर आप कैरोसेल ऐड यूज कर रहे हैं और उसके जो डिफरेंट आपके कार्ड्स हैं उनमें डिफरेंट यूआरएल हैं, तो आपको हर यूनिक यूआरएल के लिए एक बार चार्ज होगा। ऐसा नहीं है कि आपको ऐड पे एक बार क्लिक हो तो आपको एक बार चार्ज होगा। कौन से क्लिक चार्ज नहीं होते हैं, ठीक है। अगर किसी ने आपकी कंपनी के लोगो या कंपनी नेम पे क्लिक कर दिया तो आपको चार्ज नहीं होगा। जो विंडो ओपन होती है जिसमें लाइक कमेंट शो होते हैं, अगर उस पर क्लिक किया तो आपको चार्ज नहीं होगा। किसी ने आपको you know click किया लाइक कमेंट शेयर पे या क्लिक ऑन हैशटैग कर दिया तब आपको चार्ज नहीं होगा। तो आपके लिए समझना काफ़ी ज़रूरी है, अगर आपने कोई एक एड फॉर्मेट को सिलेक्ट किया, कौन से क्लिक आपको चार्ज होंगे, कौन से चार्ज नहीं होंगे।
क्योंकि उसी के बेसिस पे आप कॉल ले सकते हैं कि आपको कौन सा optimization goal को सिलेक्ट करना है और कौन सी आपको bidding strategy यूज़ करनी चाहिए। इसी तरीके से आप यहाँ पे वीडियो ऐड रन कर सकते हैं। इसमें क्या होगा, अगर कोई यूज़र आपकी हेडलाइन सी टी वीडियो पे क्लिक करता है जिससे आपका यूआरएल ओपन हो जाता है तो आपको चार्ज होता है, या anchor the video to the top of the page. ठीक है, उसके बाद आपकी टेक्स्ट ऐड होती हैं, उसमें कैसे चार्ज होगा आपको, बहुत सिंपल है। किसी भी यूज़र ने क्लिक किया आपकी हेडलाइन पे या टेक्स्ट पे, जिससे आपका जो भी यूआरएल है डेस्टिनेशन वो ओपन हो जाता है, तो आपको टेक्स्ट ऐड के लिए चार्ज हो जाएगा। इसी तरीके से आपकी मैसेज ऐड होती हैं। दोस्तों जो मैसेज ऐड यहाँ पे है उसमें आपको क्लिक के बेसिस पे चार्ज नहीं होता, कितने मैसेज सेंड किए तो कॉस्ट पर सेंड बेसिस पे आपको चार्ज होता है। तो आपको इस बात का ध्यान रहे, अगर आप मैसेज ऐड यूज करते हैं तो आपको कॉस्ट पर सेंड बेसिस पे चार्ज होगा मैसेज, आपको यहाँ पे क्लिक के बेसिस पे चार्ज नहीं होगा। लास्ट इसमें होती है फॉलोअर ऐड। इसमें कैसे चार्ज होगा, या तो आपकी कॉल टू एक्शन बटन पे क्लिक हो या आपकी ऐड पे कहीं पे भी क्लिक हो जिससे आपका जो डेस्टिनेशन यूआरएल है वो ओपन हो जाए तो आपको चार्ज हो जाएगा। अब आपको क्लियर हो गया किस तरह की जो एडवर्टीजमेंट आप रन कर सकते हैं, एड टाइप I mean, और साथ में अगर आपको किस बेसिस पे चार्ज होगा तो ये आपको कॉल लेनी है। बट मैं आपको सजेस्ट करता हूँ आप यहाँ पे वेबसाइट कन्वर्जन मैनुअल बिडिंग के साथ जा सकते हैं अगर आप चाहते हैं आपको लैंडिंग जो पेज क्लिक के बेसिस पे चार्ज हो, और लेकिन अगर आपका एक अच्छा डिसेंट बजट है और आप चाहते हैं कि सिर्फ Impressions के बेस पे मुझे चार्ज हो, तो यहाँ से आप मैक्सिमम डिलीवरी जो ऑटोमेटिक बिड स्ट्रेटजी उसके साथ स्टार्ट कर सकते हैं। सो, दोस्तों जैसे अभी हमने डिस्कस किया, यहाँ से अगर हम देखिए अगर यहाँ पे Landing Page क्लिक करते हैं तो सिर्फ हमारे पास मैन, जो मैनुअल बिडिंग का ही ऑप्शन रह गया जिसमें हमें पर Landing Page क्लिक चार्ज होगा। अगर मैं यहाँ से चेंज करके इसको Impressions करता हूँ तो यहाँ पे हमें पर थाउजेंड Impressions चार्ज होगा। तो इसमें ऐसा नहीं होता कि आपको सिर्फ दस Impressions का क्या चार्ज होगा, चार्ज हमेशा आपको पर थाउजेंड Impressions ही देना होता है। तो यहाँ पे आप एक अपना अमाउंट से स्टार्ट कर सकते हैं, देख सकते हैं क्या किससे स्टार्ट करना है। मैं एग्जांपल की अगर यहाँ पे जैसे 500 ऐड करता हूँ तो आप देख सकते हैं मिनिमम अमाउंट जो मुझे एंटर करना होगा वो 513.75 करना होगा। हालांकि यहाँ LinkedIn आपको काफ़ी हाई यहाँ सजेस्ट करता है, बट आप यहाँ पे एक मिनिमम अमाउंट से स्टार्ट कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर आप Landing Page क्लिक करते हैं तो उसको भी आप यहाँ पे एक मिनिमम अमाउंट डाल के देख सकते हैं कि किससे आपको स्टार्ट करना है। तो एग्जाम्पल के लिए मैंने यहाँ पे 100 किया तो 100 को भी सिलेक्ट कर लिया, मैं यहाँ पे 20 करता हूँ। आप देख सकते हैं अब यहाँ पे ये एक एरर आ रहा है कि मुझे मिनिमम 80.75 पैसे से स्टार्ट करना पड़ेगा, एटलीस्ट मुझे एक क्लिक का पे करना पड़ेगा, जो काफ़ी हाई है अगर आप कंपेयर करते हैं अदर एड फॉर्मेट से। लेकिन LinkedIn की जो एड हैं वो डेफिनेटली उनका इम्पैक्ट अलग है और थोड़ा सा एक्सपेंसिव वो हैं। ठीक है, तो आपके पास जो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन है वो यहाँ पे है वेबसाइट कन्वर्जन। इसमें आपके पास दोनों ऑप्शन होते हैं, आप मैनुअल बिडिंग भी कर सकते हैं और साथ में आप यहाँ पे ऑटोमेटिक बिडिंग भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर डेफिनेटली आपको मिनिमम 80, मैं यहाँ पे एग्जांपल के लिए 81 करता हूँ तो ये आपको अलाउ कर देगा। तो पर Landing Page क्लिक पे आपको 81 रुपीज़ यहाँ पे करने होंगे। दूसरा ऑप्शन है कि आप 1000 Impressions के बेस पे पे कर दें और यहाँ पे आप मैक्सिमम डिलीवरी को सिलेक्ट कर लें।
ठीक है, तो यहाँ पे आप आपके पास एड फॉर्मेट का ऑप्शन होता है, आप यहाँ पे single ad, carousel, video, message, text, follower, ये डिफरेंट ऐड चला सकते हैं। तो मैं एग्जांपल के लिए यहाँ पे सिंगल इमेज ऐड को सिलेक्ट करता हूँ। फिर आती है प्लेसमेंट की बात। दोस्तों डेफिनेटली LinkedIn तो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट चेक है। अगर आप चाहते हैं कि जो LinkedIn की ऑडियंस नेटवर्क है, जो थर्ड पार्टी पब्लिशर हैं, ठीक है, उन पे अगर आप ऐड चलाना चाहते हैं तो आपको इस बटन को जो यहाँ से चेक रहने देना है, अदरवाइज आप इसको रिमूव कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं सजेस्ट करूंगा स्टार्टिंग में आप इसको रिमूव करें और सिर्फ LinkedIn पे ही अपना ऐड चलाएं। थर्ड पार्टी को आप बाद में देख सकते हैं, बेस्ड ऑन योर जो भी कैंपेन के रिजल्ट हैं आप उसको और ब्रॉड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। फिर आपके पास यहाँ पे ऑप्शन होता है बजट एंड शेड्यूल का। इसमें क्या कर सकते हैं, आपके पास तीन ऑप्शन होते हैं, आप डेली बजट कर सकते हैं, लाइफ टाइम कर सकते हैं, डेली एंड लाइफ टाइम दोनों कर सकते हैं। ठीक है, तो एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पे डेली करता हूँ और मिनिमम LinkedIn पे हमें बजट 500 का रखना होता है, उससे कम हम अगर रखेंगे तो कैंपेन स्टार्ट नहीं होगा। फिर आपके पास ऑप्शन होता है यहाँ से आप एक स्टार्ट डेट और एंड डेट दे सकते हैं। ठीक है, बिडिंग को अभी हमने पूरा कवर कर लिया, डिफरेंट किस तरीके के ऑप्शंस होते हैं। फिर आपके पास ऑप्शन है यहाँ पे कन्वर्जन ट्रैकिंग करने का। ठीक है दोस्तों, तो मैंने लास्ट अपनी वीडियो में आपको दिखाया था किस तरीके से हमने थैंक यू पेज का जो कन्वर्जन था उसको हमने क्रिएट किया था। अभी ये डेमो अकाउंट है, इसी वजह से यहाँ पे कोई सिग्नल रिसीव नहीं हुआ। ये यहाँ पे आपको देख रहे हैं रेड शो कर रहा है, नॉर्मली आपको यहाँ पे एक ग्रीन डॉट शो करेगा कि ये आपका अकाउंट, ये पर्टिकुलर जो कन्वर्जन है ये रिकॉर्ड हो रहा है। अगर अभी तक आपने कोई भी कन्वर्जन नहीं क्रिएट किया तो यहाँ से आप एक नया कन्वर्जन भी क्रिएट कर सकते हैं। अदरवाइज क्या अगर आपने कैंपेन क्रिएट कर दी, बाद में भी आप एक नया जो कन्वर्जन क्रिएट करते हुए भी इस कैंपेन को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से थैंक यू पेज को सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद आपको यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे, आपका जो ऑब्जेक्टिव और एड फॉर्मेट है उसको आप चेंज नहीं कर सकते। इसका मतलब क्या है कि हमारा जो ऑब्जेक्टिव है वेबसाइट कन्वर्जन और जो हमारा एड फॉर्मेट है सिंगल इमेज, ठीक है, इन दोनों को हम चेंज नहीं कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे हम सेव पे क्लिक कर देंगे। दोस्तों अब हमने अपनी कैंपेन का जो एक बेस पार्ट होता है वो हमने क्रिएट कर लिया। अब हमें ऐड क्रिएट करना है। ठीक है, तो उसके लिए अगर आपका कोई भी एग्जिस्टिंग कंटेंट, आपने कोई पोस्ट किया उसी को आप डायरेक्टली चाहते हैं एज ए एड रन करना, तो आपको ब्राउज एग्जिस्टिंग कंटेंट पे क्लिक करना है। तो डायरेक्टली आप उसको एज ए एड रन कर सकते हैं। आप एक नया ऐड क्रिएट करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे क्रिएट न्यू ऐड पे क्लिक करना है। तो सबसे पहले क्या कर सकते हैं, आपको अपनी ऐड को एक मीनिंगफुल नेम देना होता है। उसके बाद आपको एक इंट्रोडक्टरी टेक्स्ट देना होता है जिसकी जो, जो टोटल मैक्सिमम कैपेसिटी वो 600 करेक्टर्स है। बट अगर आप इसको 150 कैरेक्टर्स रखते हैं तो डिफरेंट प्लेसमेंट में उसमें कोई भी पार्ट कट नहीं होता है। आपको डेस्टिनेशन यूआरएल देना होता है, ठीक है। यहाँ से आपको सिलेक्ट करनी होती है अपनी इमेज ऐड, आपको अपनी ऐड के लिए हेडलाइन देनी होती है, डिस्क्रिप्शन देना होता है, साथ में आपको यहाँ से जो कॉल टू एक्शन है वो सिलेक्ट करना होता है। तो मैं जल्दी से एक ऐड क्रिएट कर देता हूँ यहाँ पे। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने अपनी ऐड के लिए जो इंट्रोडक्टरी टेक्स्ट होता है, डेस्टिनेशन यूआरएल है, इमेज है, हेडलाइन है, डिस्क्रिप्शन है और एक कॉल टू एक्शन को सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद आपको यहाँ पे क्रिएट पे क्लिक करना है। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारी जो ऐड वन है वो क्रिएट हो गई है। आप चाहते हैं एक और ऐड क्रिएट हो जाए तो आपको फिर से यहाँ पे क्रिएट न्यू ऐड पे क्लिक करना है, अदरवाइज आप यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर सकते हैं। आप यहाँ से रिव्यू एंड लॉन्च वाली स्टेज में आते हैं, जिसमें क्या करना है, जो भी आपने सेटिंग्स चूज़ की हैं, ठीक है, फ्रॉम द स्टार्टिंग, आपका जो भी ऑब्जेक्टिव क्या है, आपकी कैंपेन ग्रुप क्या है, आपका शेड्यूल क्या है, ऑडियंस क्या है, ठीक है, आपका ad format, placement, budget and schedule, conversion आपने क्या सिलेक्ट किया और आपने कौन सी ऐड बनाई है, उसको आप यहाँ से एक बार रिव्यू कर सकते हैं और लॉन्च कैंपेन पे आपको क्लिक करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें एक नोटिफिकेशन आता है कि हमारी जो कैंपेन वो सक्सेसफुली लॉन्च हो गई है। अगर किसी केस में वो रिजेक्ट होती है तो 24 टू 48 आवर में आपके पास ईमेल आएगा। तो यहाँ से अभी हमें क्या करना है, गो टू अकाउंट ओवरव्यू पे जाना है। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे वेबसाइट कन्वर्जन जो हमारी कैंपेन है वो क्रिएट हो गई है। डेफिनेटली यहाँ पे अभी जीरो कन्वर्जन शो कर रहा है बिकॉज ये डेमो अकाउंट है। लेकिन जब आप इस तरह का जो अपना कैंपेन है उसको क्रिएट कर लेते हैं और जब रन करते हैं तो सारा जो उसके डेटा है वो आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। साथ ही में जो कॉलम्स में यहाँ पे आप देख सकते हैं ये परफॉर्मेंस के बेस पे यहाँ पे डेटा आपको शो कर रहा है। अगर आप चाहते हैं कि आप जैसे यहाँ कन्वर्जन लीड का ऑप्शन है तो हम यहाँ पे कन्वर्जन और लीड को सिलेक्ट कर सकते हैं। तो फिर क्या होगा, जो कन्वर्जन एंड लीड के बेसिस पे यहाँ पे जो डिफरेंट कॉलम्स हैं वो ऐड हो जाते हैं, आप उनके बेसिस पे डेटा देख सकते हैं। तो ये ऑप्शन आपको मैक्सिमम जितने भी डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है सब में मिलता है। तो इसी तरीके से आप यहाँ पे LinkedIn में भी चूज़ कर सकते हैं परफॉर्मेंस का ऑप्शन, अदरवाइज यहाँ से आप कन्वर्जन और लीड को सिलेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपने कैंपेन अभी जैसे क्रिएट किया है वेबसाइट कन्वर्जन और आपका उसके बाद आपने जाके क्या किया, एक कन्वर्जन को क्रिएट किया, ठीक है, तो वो भी काफ़ी इजी होता है। आपको क्या, आप किस तरीके से आपने जो भी कैंपेन क्रिएट किया है उसमें आप कन्वर्जन को ऐड करेंगे, तो आपको कुछ नहीं करना, आपको यहाँ पे एनालाइज में जाना है, आपको कन्वर्जन ट्रैकिंग में जाना होता है। अगर आपने एग्जिस्टिंग जिसे आपका कन्वर्जन है उस पर आपको क्या करना है, क्लिक करना है और उसके बाद आप देख सकते हैं आपको नेक्स्ट स्टेप पे जाना है और यहाँ पे आप ऑलरेडी देख सकते हैं बिकॉज इस पर्टिकुलर कन्वर्जन को हमने सिलेक्ट किया था website conversion campaign के लिए, तो यहाँ पे वो एक्टिव है। बाकी जो हमारी डिफरेंट कैंपेन है उसमें हमने सिलेक्ट नहीं किया था। तो लेकिन अगर आपने कोई भी कैंपेन पहले क्रिएट कर ली, बाद में आप कन्वर्जन कर रहे हैं, या आपने कन्वर्जन पहले क्रिएट कर लिया, कैंपेन आप बाद में कर रहे हैं, तो ईजिली आप ऐड कर सकते हैं किसी भी पर्टिकुलर कन्वर्जन को। तो आप देख सकते हैं अगर मुझे यही पर्टिकुलर जो कन्वर्जन है अपनी वेबसाइट विजिट में भी ऐड करना, तो मैं यहाँ से इसको ऐड करूँगा और उसके बाद आपको यहाँ से नेक्स्ट पे जाना है और आपको यहाँ पे अपडेट कर देना है। तो यही जो सेम हमने कन्वर्जन एक्शन है ये हमारी दो कैंपेन पे एक्टिवेट हो गया और साथ ही में आप इसको देख सकते हैं ट्रैक्ड टू, ये पहले यहाँ पे वन था, अब यहाँ पे टू शो कर रहा है। तो ये आप देख सकते हैं किस तरीके से आप इसको ऐड कर सकते हैं एग्जिस्टिंग कैंपेन में। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आएगा किस तरीके से आप website conversion campaign create कर सकते हैं, किस तरीके से जो बिडिंग ऑप्शन है इम्पैक्ट करता है कि किस बेसिस पे आपको चार्ज होगा, वो आपको Impressions बेसिस पे होगा वन थाउजेंड या आपको पर क्लिक होगा या पर Message Sent होगा, डिपेंड करता है कौन सा आप एड फॉर्मेट सेलेक्ट कर रहे हैं, कौन सी बिडिंग जो optimization goal कर रहे हैं उसके बेसिस पे आपको कौन सी बिडिंग मिल रही है। तो ये आपको सारे पूरा आपको अपना बिजनेस समझना है क्या आप अचीव करना चाहते हैं, उसके बेसिस पे आपको कॉल लेने की कौन सी एड फॉर्मेट आप चलाना चाहते हैं, कौन सा optimization goal आप सिलेक्ट करते हैं, किस बेसिस पे आप चाहते हैं कि LinkedIn आपको चार्ज करे। मैं उम्मीद करता हूँ आपको पूरा समझ में आया होगा। आपका कोई भी क्वेश्चन है आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर करूंगा। वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching.